नमस्ते, tikakaran के बाद अपने बच्चे की देखभाल करना महत्वपूर्ण है। कभी-कभी वे इंजेक्शन साइट पर एक गांठ, दर्द या सूजन हो सकती हैं। ऐसा होने पर आप यह कर सकते हैं। सबसे पहले यह जानना महत्वपूर्ण है कि ये लक्षण आमतौर पर हल्के होते हैं और कुछ ही दिनों में अपने आप चले जाते हैं। दांत दर्द या सूजन को कम करने के लिए उस जगह पर बर्फ से या ठंडे पानी में कपड़ा भिगोकर सिकाई करें। यदि आपके शिशु को दर्द या परेशानी हो रही है तो आप अपने बच्चे के डॉक्टर के देख रेख में बच्चे को acetaminophen या ibuprofen की खुराक दे सकते हैं। खुराक निर्देशों का सावधानीपूर्वक पालन करें। यदि गांठ या सूजन विशेष रूप से बड़ी या दर्दनाक है, या यदि यह कुछ दिनों के बाद ठीक नहीं होती है, तो आपको अपने बाल रोग विशेषज्ञ से संपर्क करना चाहिए। वे आगे के उपचार की सिफारिश कर सकते हैं। किसी भी अन्य लक्षणों पर नजर रखना भी महत्वपूर्ण है जो टीके के प्रति अधिक गंभीर प्रतिक्रिया का संकेत दे सकते हैं, जैसे कि तेज बुखार, सांस लेने में कठिनाई या दाने। यदि आप इनमें से कोई भी लक्षण देखते हैं तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। याद रखें, टीके आपके बच्चे को स्वस्थ रखने और खतरनाक बीमारियों से बचाने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। थोड़ी सी देखभाल और ध्यान से आप अपने नन्हे मुन्नों के लिए tikakaran की प्रक्रिया को जितना संभव हो उतना सहज और आरामदायक बनाने में मदद कर सकते हैं। Video देखने के लिए धन्यवाद।